चाल चत्रभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं कि अगर नेता का चुनाओ करो तो इसकी मांदारी पर करना शिक्षा पर करना केती किसानी पर करना मुद्दो पर करना ना कि जात और धर्म देखकर करना मैं इस जोला की एधिया से धर्टी को नमन करता हूँ आज जो प्रोग्राम है यह सईदों को संदान्जली देने का अपने पूर्वजों को याद करने का उनको सम्मान देने का यादन है हमारे बड़े पूर के सांसाथ आदा जी हैंदर मलिक जी हमारे बिच में है वसीम हमारे साथी संचारन कर रहे हैं पड़ांजी से लेकर चिला पंचास सदस्यति से लेकर हमारे रासित भाई से लेकर कमाम हमारे साथियां पर मुझू है आप ये बात सबसे मैं पूरे जो ध्यान लगना और पल्ले में काट बांद कर जाना भीड भौन वार इखट्टी हो जाती है अगर उसका कोई चेहरा ना हो उसका कोई उदेश से ना हो उसका कोई सोच ना हो तो भीड कहां कुम हो जाती है पता नहीं चलता ए जोला के अत्यासिक धर्टी के लोगों आप टाकतवर हो आपका इत्यास टाकतवर है लेकिन ये ध्यान रखना कि तिन से लगाई हमारी और आपकी है वो इस इत्यास को फुचले और नबाने वाले लोग है वो चाती है और धर्ट्मारा किने वाले लोग है जो देश की अजादी के पहले अंग्रेश किया करते थे फूट डालो राज करो आज इस समय पर इस सरकार में बैठे वे लोग फूट डालो राज करोकी दीदी के तहर हमें और आपको इस देश को बाटने पर तुले हैं इसलिए जब हमारा एक छोटा साथी अभी आया हमने देखा बड़ी संक्या में लोग दर दर भागे तो हमारी और हैंदर मलिक जी की चर्चा चल रही थी कि हमारे अपने लोगों को यह नहीं पता किस समय पर किस जगे पर क्या करना है और क्या बोलना है इसलिए भीर तो इकटा कई बार हो जाती है लेकिन उस भीर का कोई फायदा आपको और हमें मिलने ही पाता यह ध्यान रखना अभी नूग की घटा हुई मुझे भी मेवास में जाने का पूका मिला और मैं हराइस्तान की तरह पलवर के उस प्रोग्राम में पहुचा था जिसमें लाकों की धीरों अपर आई थी बने मुझे बुजर्गोर नजवान सांतियों सुनना यह बाद इस देश को जो सांतियों रबन जाब करने वाले लोग हैं भाई जारों जुड़ों को पैदा करने वाले लोग हैं उस किसाथ सम्मेलें के बाद जब से ऐसी परकापरस्थी को खतम करने के लिए वो मिवाद में प्रोग्राम रखा गया जिसमें दोस्तों साथियों में भी जाने का मुझा मिला हमने दिक्र किया उस नुओर में वाद में कि याद करिये दोजार्टेरा का दंगा जहां मैं विदान सबा जिस विदान सबा से में लेपन कर आता हूँ जिस विदान सबा से मैंने एक ऐसे सक्स्क्स को चुला वराया जो इंसानियत का दुस्बन है इंसानियत में बटवारा करता है जाती और मजब में लगों को बाट कर वा तो आजात तेरे का दंगा हुआ था अरे मरे किसी का लेकिन किसी का बेटा होता है किसी मा का लाल होता है किसी बेहन का भाई होता है और किसी की बुड़ापे की लाठी होता है लेकिन ये ऐसी स्यासत करने वाले लोग जो हमेशा से पठ्वारा करके सक्ता पर काविज रहना चाहते है 2024 तर नू जैसी मेवाद जैसी पतानी कितनी घटना है ये लोग कराएंगे याद करो वो दोजास तेरे का मंज़र ये जोला के लोग और ये पूरी पट्टी आसे चले जाएए इस चाम इस तक मुझे बना गड़तक और उसक जान सक तक नीरापूर तक हाई जगे पहरा था पुलिस का फो जा गई थी हमारे और आपके बिच में से लोग जोजवान साथियों का पड़े बुज़र्गों का खून जाया हुआ ये ध्यान रखना उसी की नीव पर उन्ही लासों की स्यासां पर भार्टे जन्ता पाटी दोहजार चोड़े का चुनाओ जीती कोई लुकास का चुनाओ नहीं था वो और यहीं स्यासाथ पूरे पाट साल दोहजार उन्निस तक लोग लेकी डर दिखाया डर दिखाया 80-30 लोगों को 20-30 लोगों का और जो भाट पाट के लोग भासा बोलते हैं ना 80-20 वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि उनको वो स्यासत मुवीद आती है उनको भागदा देती है इसलिए उन्हें हिंदू मुसल्मान कराने का फायदा है ना वो देश की सोचते ना वो जवान सातियों आपकी सोचते उनके मन में अगर कोई भाव है कोई बात है कोई सोच है कोई विचार है तो सिर्फ सक्ता परकाविद रहना और यह जिन्दा यह जिन्दा 2019 से भी लगाता चल रहा है पुल्वामा हुआ आप तक कातिल नहीं पकड़े गए यह भी बेवात में दंगा हुआ सरकार आवकी हर्याना में आवकी उत्रपरदेश में आवकी देश में आवकी एक चंद मुट्टीवर लोग निकलते हैं और दंगा करा देते हैं दंगा जिसमें कई लोगों की जाने जाती हैं हम इस बाट पर नहीं जाना चाहतें कि मरे मन हिंदू या मरे मुसल्मान वोई बात आती है किसी का तो जिगर का टुक्ड़ा गया होगा लेकिन चुकि सियासत है सियासत इसलिए जोलावा लोग समझना जान लगना बहुत ताकतवर गाओं है आपका ये पहादत का प्रोग्राम है और जब कोई ऐसा प्रोग्राम रखो तो मंच और सामने वाले लोग जब दूर से लोग आएं उनकी बात इत्मान से सुननी चाहिए पतानी कौन सी बात कैसी बात आपको अच्छी लग जाएगी और कौन सी बात आपके लिए मुफीद और भाइदा दे जाएगी सियासत जिस तरफ बढ़ रही है टीवी अकबार मॉबाइल लोगों की जबाभाद से लिखले में वो संद और लग जो लोगों को बाढ़ते हो इसे सियासत जो बाई से भाई को अलाती हो इसे सियासत जो लोगों में दुस्वणि पैदा करती हो देश के पड़ान Whoo जब कपlay देखकर लोगों का Pariction कर लेते हो देश का पजान मंदली लोगों के कपड़े देखकर ये पताता है कौन अच्छा और कौन बुरा तो सोच ये सियासत कि दर की तरब जारी और ये सियासत हमें और आप को मिलकर रोपनी है कोई कितनी भी दवरत की बात करे कोई कितनी भी जुल्व और जास्ते की बात करे ये ध्यान रखना ये दोसों लोगों की कुर्बानिया जो इतियास के पन्नों पर अमित चाप छोड़े हुए है बेसा किसे दबा दिया जाए बेसा कुचल दिया जाए बेसा छुपा दिया जाए लेकि आप और जासिपात का साक्षिय है हम और आप ये जुल्व और भा हुने देष की कुर्बानी देष के लिए कुर्बानी आती है इसलिए कोई साइटिपिक्ट माँगे कोई अपसब बोले कोई इतादर की बात करे तो सोच लेना सिर्फ सियासती बात है बटवारे की सियासत के लिए बात बोली जारी है आप ये मत समन्ना मेरे नूमे भी ये बात कहीं मेवाद में हर तेगार मौके पर ये बात बोलता हूँ और जोस्तों समन्ना और जान्ना आप लोग इस हिंदुस्तान की धष्टी पर बाई कोईस है आपने हिंदुस्तान को चाहा और जिस समय गादी दीने कहा था कि एक तरब पाकिस्तान है और एक तरब हिंदुस्तान कि हिंदुस्तान के मुसल्मानों ने ये कहा कि यहां पर हमारे पूर्वजों की कबरे है हमारे बड़ों की कबरे है यहां पर चमकता तबकता ताजमेल है वो लाल किला इस बात की दस्तक है कि हमारे पूर्जों जोने उसे खड़ा किया यह आपर खड़ी कुतुर मिलाग यह आप क्या हुआ पूर्वजों की है वो इंडिया गेन्प पर निखे ले हज़ारों नाम जिनों ने तमाम करे की सियासते हिंदु और मुसल्मानों ने मिल कर दी उस पर खुद्रावा एक एक नाम वो मुसल्मान हिंदु भारी दोनों का है तो आप लोग इस हिंदुस्तान की जब इस बाद, अपनी इचासी अपना देश सब्कर योँपर है! अगर कोई आपके बिछमे ऐसी बात दोले हिंदू और मुस्ALमान की और देश की तो कहना यह ऐसा हंदुस्तान? यह मेरा हिंदुस्तान? क्या बोलेंगे किसका हिंदुस्तान जोड़ से बोले हिंदुस्तान जोड़ से बोले लिया हिंदुस्ता इसलिए द Kerry इतना कहना चाहता हूं कि कि जब कोई मजमा हो उसमें अगर बगेरे सेज़ चीते मौप का अपुआ फिल्बी स्टाइल में कुछ चीज ना हो तो फिर उसको ध्यान से सुनना यह मजमा नहीं है ऐसा यह ऐसा मजमा नहीं कि हुर्रो हो यह 200 लोगों की सियासत का मजमा आया यह 200 लोगों की सियासत में बैटे वे उनको सर्दान के लिए देने के लिए लोग इखटा हुए हैं इसलिए मेरे भाई हो मैं आप से कह के जाओंगा कि समझना और जानना खास तोर से नहीं लुड़कों कह रहा हूं समझना और जानना यह इंस्टाग्राम यह फेस्बुक यह ट्यूटर यह जोवर में जित्म बहुत सारी जिंद्धीं कि सच्छाईं नहीं कि बताओ जिंद्धीं कि सच्चाई हैंगि अरे बताओ सीमा हैंधर कों सीमा में उस द्वाइन इस्टागरां पर कौण और और तो छोड़ो वो एक मितलेश भाटी हैं उन्होंने कहा दिया लप्पूसा और धिंगर्जा वो भी चल गई अब बताओ ऐसी चीज के पीछे भागोगे क्या फाटा अभी जाओ किसी पिक्चर को देखने अभी आज भाजपा के लोगों का माने हैं जी बैटे बयान आया कि सारुक कान की पिक्चर आई ये जवान और वो जवान जो पिक्चर आई है सुनो अभी बोलना उसके पीछे इन्होंने भाजपा के लोगों ने कहा कि ये ज का चुनाव करो तो इसकी मांदारी पर करना शिक्षा पर करना खेती किसानी पर करना मुद्दो पर करना ना कि जात और धर्म देखकर करना तो बताइए वो पहले वाले पर लागो होता है या इन पर लागो होता है यह इन पर लागो होता है परेसान है विचारे अब कुछ बो जवान का विरोग क्या से करोगे वर्दी में वर्दी में था जवान बाप वोज में था पिक्चर देखी ने भी तो सुनी सुनी है देख के आओंगा लेकिन ज़रूर इसलिए हम सबसे कह के जाएंगे लोजवान सातियों कभी कही पर जाओ जो सामने लोग आएं उनका इजद करने चिर एत्राम करना चीज और अपनी ताकत आप कभी कभी ध्यान लगना एक लाग लोग कम बढ़ जाते हैं और सामने तस खड़े में संगठनवाले लोग ताकत वर हो जाते हैं हो जाते हैं नहीं हो जाते बताओ ऐसलिए खटते रहना एक जुट रहना और जो जोड़ने की सियासत करने वाले लोग हैं उनकी मदद करना यह लड़ाई बहुत बड़ी है बताओ क्या आपकी बिना ताकत के हम लोग संगीस्वां को कभी हराब आते हैं जोड से बोले के हराब आते कभी जब सब जाती है और वर्क के लोगों को लूब इसलिए सब से कहके जाएंगे हमनु में जो धगड़ा हुआ मेवात में हमने सिर्फ एक बात के कि भाईचारा खत्म मत करिए भाईचारों को मत विगाड़ी और जो लोग भाईचारों को विगाड़ने वाली लोग उनको हम अच्छा नहीं बानते हिन्दु हो यह सब लोग लेकिन जाद देखकर धार्म पूछ कर कपड़े देखकर किसी के साथ अगर ऐसी स्यासत हो कि जिससे भेदबाव और बढ़े ऐसी स्यासत के हम लोग पक्सदर नहीं है इसलिए हम सबसे कहके जाएंगे कि खटे रहना एक जुट रहना यह लड़ाई बहुत बढ़ी ह अरे कई लोग चलेगे अभी कुछ बास सुना देते अरे सेरी तो कहना नहीं आता और तो सब बात आती हैं मैं कहने सेर भी याद कर लेंगे कोई क्यों चले पढ़ते हैं उसूलों पर अगर आच आए तो टक्राना जरूरी है और जिंदा अगर हो तो जिंदा नजर आना जरूरी है इसलिए हमारे और आपके उसूलों पर आच आ रही है इसलिए तक्राएंगे लड़ेंगे संगर्स करेंगे कोशिस करेंगे कि कैसे चीजे पहतर की जाएं बदाओ मदद कर दोगे हमारी एक बार हाथ कड़े करके बदाए हैं सब मदद करेंगे बहुत बहुत आपका सबका मतश्या फॉकरिया बहुत लिवात जोड़ से नाद Tudo गाएं जोड़ से लोड़े का आवासै का के में बोलना मति पूलना अलाक्ति कि मुट्टि बंगर रहटा अवाज दो इंक्राप इंक्राप बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद मैं यही सबसे बात कहें बात सबाब करूँगा यहां पर जितना मजमा हैं जितने लोग हैं हमारे मुस्लिम भाई हैं और अतुल पडान और हिंदु हैं लेकिन यही असली स पर आएगा उस पर लोग एतराम करेंगे मैं उन ऐसे च्छलर कपट वाले लोग उस कहता हूं आओ जोला के मंच पर आके देखो अतुल पडान को प्यार करने वाले लोग हजारों नहीं लाखों हैं यह असली हिंदुस्तान हैं तुमारा वाला हिंदुस्तान असली हिंदु वाहों में याद करना बहुत बहुत धन्यवाज शुक्रियां